उपायुक्त ने पहुँचाया गरीम बच्चों को मदद। एक बुढ़ी दादी अनात हुए तीन बच्चों को लेकर उपायुक्त कारियाले गड़वा पहुँची। दादी अपने हाथ में आधार कार्ट पकड़े हुए हैं उनके साथ तीन बच्चे हैं जिनके माता और पिता अब इस दुनिया में नहीं रहें। अभाय निर्भाय और निर्मल के बेहतर भविसे के लिए दादी चाखो देवी जी उपायुक्त से जनता दरबार में मिली। अ तीनो अना छोटे छोटे बच्चों अभाय निर्भाय और निलम का क्या होगा। यह चिनता दादी के चेहरे पर और बातों में थी। इसके बाद उपायुक्त ने उन बच्चों के गाउं में उन से मिलने गए। उपायुक्त ने उन बच्चों से सनवाद किया। उन्हें म बच्चों को 18 साल के होने तक दी जा सकेगी। बच्चों का रासन कार्ड और गोल्डन कार्ड निर्गत करने की कारवाई की जा रही है। तीन बच्चों को सकूल बैग जूते किताबे टीफिन यूनिफॉर्म स्वेटर आधी दे कर सकूल में जाकर मन लगा कर पढ़ने के लिए सला दी गई। उपायुक के इस पहल से दादी को खुसी हुई। दादी खुस थी बोल रही थी बच्चों के मा बाप नहीं रहें तो क्या खाएंगे। कैसे पढ़ेंगे। सोंस्ती थी। इसलिए अपने से तीनों पोतों को लेकर आपके पास आई थी। अब मेरे पोता पोती भी पढ़ किया।